हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल free me Jano में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही कमाल का है और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है उन सभी लोगों को जिनके पास कच्चा घर है। तो दोस्तों अगर आपके पास कच्चा घर है तो सरकार आपको देगी घर बनाने के लिए दो लाख पचास हज़ार रुपये, जिससे आपका हो जाएगा पक्का घर। तो दोस्तों कैसे देगी, हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों प्रधानमंत्री द्वारा चलाई गई इस योजना के अंतर्गत सभी वो लोगों को मिलेंगे घर बनाने के लिए ढाई लाख रुपए जिनके पास कच्चा घर है। तो दोस्तों अगर आपके पास कच्चा घर है तो सरकार आपको देगी घर बनाने के लिए दो लाख पचास हज़ार रुपये सीधे आपके बैंक खाते में, जिससे आपका बन जाएगा पक्का घर। तो दोस्तों कैसे देगी और किस योजना के तहत मिलेगी, हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ये जो लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा दिख रहा है दोस्तों, इसे टच कर दें। जैसे ही आप इसे टच करेंगे इसके पास एक बेल आइकन घंटे का निशान आएगा, उसे भी टच कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप देख सकें हमारी नई नई वीडियो। सबसे पहले दोस्तों ये लाइक वाले बटन को दबा के नीला कर दें ताकि हमें पता चले आपने हमारी वीडियो देखी और लाइक कर दिया। शेयर वाले ऑप्शन से शेयर कर दें अपने यार दोस्तों के साथ, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे। और दोस्तों नीचे की ओर आके आपको कमेंट कर देना है क्या है, और दोस्तों नीचे आकर कमेंट में लिख देना है आपका घर कच्चा है या कच्चा घर है या छप्पर है या टूटा फूटा घर है, तो उसी हिसाब से आपको भी मिलेंगे दो लाख पचास हज़ार रुपये सीधे आपके बैंक खाते में। सिर्फ इस योजना का लाभ ले सकते हैं आप लोग जिनके पास कच्चा घर है। तो दोस्तों इस योजना का लाभ वही ले सकते हैं जिसके पास घर नहीं है या कच्चा घर है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का टॉपिक है पीएमएवाई घर बनाने के लिए दो लाख पचास हज़ार रुपये एडवांस देगी मोदी सरकार, सिर्फ इन्हें मिलेगा इसका लाभ। तो दोस्तों प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सरकार की एक ऐसी स्कीम है जिसमें आम आदमी को खुद का घर बनाने की रियायती दरों पर ब्याज मिलता है। वहीं अब केंद्र सरकार इस योजना का लाभ, इस योजना को और भी आकर्षक बनाने जा रही है। अब पीएम आवास योजना पीएमएवाई के तहत केंद्र सरकार आपको घर बनाने के लिए एडवांस रकम देगी। हालांकि एडवांस रकम के लिए आपको एक शर्त पूरी करनी पड़ेगी। तो दोस्तों कौन सी शर्त है घर बनाने के लिए एडवांस रकम? तो दोस्तों अगर आपके पास खुद का प्लाट भूखंड है तो पीएम आवास योजना आपके लिए फ़ायदे का सौदा है। सरकार की ओर से नई योजना के तहत भूखंड मालिकों को मकान बनाने के लिए एडवांस पैसा दिया जाएगा। इस नीति के जरिए सरकार 2022 तक सबको घर बनाने की वो अपनी योजना को पूरा करना चाहती है। तो दोस्तों 2022 तक सरकार चाहती है कि सभी के पास पक्का घर हो और किसी के पास भी कच्चा घर टूटा फूटा नहीं हो। पीएम आवास योजना के तहत चौथी श्रेणी में आने वाले लाभार्थी के आवेदन स्वीकार होने के बाद मकान बनाने के लिए पचास हज़ार रुपये एक मुफ्त उनके खाते में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों लाभार्थी के आवेदन स्वीकार होने के बाद पहली किस्त में पचास हज़ार रुपये उनके खाते में डाल दिए जाएंगे। और दोस्तों उत्तर प्रदेश की योगी सरकार के ने शुरू की योजना। इस योजना को पहले उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने शुरू किया। इसके बाद इसके पहले योजना के तहत पहली किस्त भूखंड मालिक के मकान का मकान की नींव तैयार होने के तैयार होने के बाद दी जाती थी, पर अब ये पहले ही मिल जाती है। तो दोस्तों इस योजना में खुद का भूखंड रखने वाले आर्थिक रूप से कमज़ोर लोगों को यूपी सरकार ने बड़ी राहत दी है। तो दोस्तों यूपी सरकार ने भी इस योजना के लिए बहुत बड़ी राहत दी है। जी हाँ, न्यू पोर्ट में तो दोस्तों दो लाख पचास हज़ार रुपये एडवांस कैसे मिलेंगे? जी हाँ, न्यू पोर्ट के प्रतिशत खबर के अनुसार इस योजना में दूसरी किस्त में डेढ़ लाख रुपए मिलेंगे, जिससे छत या फिर सरकारी या आम भाषा में कहें तो लिंटर डालने के लिए दी जाएगी, जबकि निर्माण कार्य पूरा होने के बाद आपको पचास हज़ार रुपये और मिलते हैं। ये इस योजना की तीसरी और आखिरी किस्त होगी। इस तरह से आपको दो लाख पचास हज़ार रुपये की मदद सरकार की तरफ से मिलती है और आपका भी घर बन जाएगा दो लाख पचास हज़ार में। अगर आपका आप भी आवेदन किया है पी एम ए वाई यानी प्रधानमंत्री आवास योजना में, तो आपको भी मिलेंगे दो लाख पचास हज़ार रुपये सीधे अपने घर बनवाने के लिए। तो दोस्तों चार श्रेणी में चार श्रेणियों में पी एम ए वाई का विभाजन किया गया है। तो दोस्तों प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सबके लिए आवास सरकारी मिशन को चार श्रेणी में विभाजित किया गया है। पहले इसमें पहले ऋण आधारित ब्याज सब्सिडी योजना, दूसरी भूमि का संसाधन के रूप में प्रयोग करके स्लम पुनः विकास, तीसरी भागीदारी में किफ़ायती आवास ए एच पी और आखिरी श्रेणी में लाभार्थी आधारित व्यक्तिगत आवास का निर्माण एवं विस्तार शामिल है। इस स्कीम का इस स्कीम का लोग खूब फायदा उठा रहे हैं। केंद्र सरकार का सपना है कि हर व्यक्ति के पास 2022 तक अपना घर, अपना मकान होना चाहिए। तो दोस्तों प्रधानमंत्री का सपना है कि 2022 तक सबके पास पक्का घर होना चाहिए, किसी के पास भी कच्चा घर, टूटा फूटा घर नहीं होना चाहिए। पहले क्या था नियम? लाभार्थी आधारित व्यक्तिगत आवास श्रेणी का निर्माण एवं विस्तार के लाभार्थियों को अब तक नियम अनुसार एक लाख पचास हज़ार रुपये केंद्र एवं एक लाख रुपए राज्य सरकार द्वारा दिया जाता था। पहले के नियम में आवेदन स्वीकार होने पर लाभार्थी द्वारा नींव लेवल का निर्माण कार्य पूरा होने पर चालीस फीसदी राशि दी जाती थी। शासन स्तर पर सीमा समीक्षा हुई तो सामने आया कि इस श्रेणी में आने वाले अधिकांश लाभार्थी आर्थिक रूप से इतने कमज़ोर हैं कि वे अपने संसाधनों से नींव लेकर तक का निर्माण नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों इस योजना, इस श्रेणी में आने वाले सभी व्यक्ति इतने कमज़ोर हैं कि उनके पास कोई भी पैसा नहीं है जिससे वो अपने नी यानी नी लेवल तक निर्माण करवा सकें। इसके बाद से केंद्र सरकार ने लोगों को शुरू में मदद देने का फैसला किया और पहली किस्त में देने लगे पचास हज़ार रुपये। तो दोस्तों पीएम आवास योजना की पूरी डिटेल आई सामने, आंकड़े चौंका देने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपका भी कच्चा घर है तो आप आवेदन करें, प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आपको भी मिलेंगे दो लाख पचास हज़ार रुपये अपना आपका पक्का घर बनाने के लिए। तो दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और दोस्तों ऐसे ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब।